डायमेंशन होती हैं इतनी ही साढ़े छः इंच की छः पॉइंट दो इंच की, वो इस हिसाब से इतनी चलती हैं और उनकी परफॉर्मेंस भी इतनी लैगी आती है टक टक के चलती हैं, क्योंकि इसके हिसाब से वो ऑप्टिमाइज नहीं है। उसके साथ साथ इतनी सी डिस्प्ले में चलेंगी, जैसे कि मेरा हाथ देख रहे हैं ना, इतनी सी डिस्प्ले में चलती हैं। उसके साथ साथ वो ऐप्स हैं, वो अटकती हैं, रुक रुक के चलती हैं, डिस्प्ले बड़ी है तो इसकी वजह से पीपीआई पिक्सल पर इंच की डेंसिटी कम हो जाती है, इस वजह से पिक्सलेटेड दिखता है और वो जो mobile phone का एक्सपीरियंस है उससे भी बेकार एक्सपीरियंस आता है। तो एंड्रॉइड की जो ऐप्स हैं वो बेकार चलती हैं, हालांकि चल पड़ती हैं, ऐसा नहीं कि नहीं चलेंगी। वो एक कहावत भी है कि कुछ ना से तो कुछ चल पड़े, वही अच्छा है तो वही काम है इसमें कि कुछ चल पड़े, बिल्कुल ना चलने से तो वो भी ठीक। हालांकि ऐप्स चल पड़ती हैं बट इतनी अच्छी नहीं चलती। फिर बात रही वीडियो ऑडियो की। वीडियो ऑडियो के लिए आपको इसके अंदर कोई इनबिल्ट सॉफ्टवेयर नहीं आता कि वीडियो ऑडियो आप उसमें इंस्टॉल कर लें। इनबिल्ट सॉफ्टवेयर ना आने की वजह से वो दिक्कत होती है। इंटरनल स्टोरेज को एक्सेस करने के लिए इसमें कोई फाइल मैनेजर वगैरह नहीं है। गूगल का एक गूगल ड्राइव है, गूगल ड्राइव में इतना डिटेल में आप नहीं देख पाते। उससे अच्छा एंड्रॉयड में कितने अच्छे अच्छे फाइल मैनेजर होते हैं। शाओमी का कितना पॉपुलर है, सैमसंग में माई फाइल सैमसंग का खुद आता है, काफ़ी अच्छा है वो। गूगल का फाइल्स होता है, हालांकि गूगल का फाइल इसमें चलता है बट वो इतना अच्छे से नहीं चलता। तो मेनली इसकी सॉफ्टवेयर की दिक्कत है। बट अगर आप इसमें इंस्टॉल कर लेते हैं windows 10 या 11 या फिर Linux, तो ये चलती है काफ़ी अच्छी, स्मूथ और फुल डेस्कटॉप एक्सपीरियंस देती है। And that's my point today to making this video कि आप इसमें अगर विंडो 10 या 11 इंस्टॉल कर लेंगे तो ये काफ़ी अच्छी चलती है। Windows 10 इंस्टॉल करने के लिए आपको जाना पड़ता है विंडो 10 या 11 के लिए cool star dot O R G website पे, जहाँ पे पूरे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। मैंने भी वीडियो बनाई हुई है, मेरे चैनल पे देख सकते हैं कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो का लिंक कि कैसे इसके अंदर windows 10 या Linux इंस्टॉल करें। विंडो 10 या Linux दोनों इंस्टॉल कर सकते हैं। विंडो 10 या 11 इंस्टॉल करने के बाद मैंने इसके अंदर विंडो 11 इंस्टॉल की हुई है, हालांकि अब इसके अंदर Linux है। विंडो 11 इंस्टॉल करने के बाद इसमें दिक्कत ये आती है कि इसमें साउंड नहीं आएगा। ऐसी बात नहीं कि ये ख़राब है या इसका ऑडियो चिपसेट है वो ख़राब है, ऐसा कुछ नहीं है। साउंड ड्राइवर कूल स्टार वाले देते नहीं है फ्री में, वो आपको परचेज करना पड़ेगा। पेट्रियन की साइट पे जाके वहाँ पे मंथली सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। टेन डॉलर यूएसडी का होता है। इंडिया में बात करें तो वो जीएसटी लगा के ग्यारह पॉइंट कुछ डॉलर का पड़ेगा, यानी कि नौ सौ नब्बे छियानवे लगभग एक हज़ार रुपये मान के चलो, और एक हज़ार या ग्यारह सौ। वो हालांकि मंथली सब्सक्रिप्शन होता है कि हर एक महीने आपके दस डॉलर कटेंगे, बट एक महीने में ही आप उसको कैंसिल कर सकते हैं। यानी कि आपने एक बार सब्सक्रिप्शन लिया, आपने इसकी फ़ीस कटवाई, फिर आप उसको कैंसिल कर दो, आपका कैंसिल हो जाएगा। उससे आपको ऑडियो ड्राइवर मिल जाएगा, बट उसको आप दूसरे किसी में भी इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। दूसरी किसी भी Chromebook में अगर आप सोचें कि मेरे पास दो तीन Chromebook है सभी में इंस्टॉल कर दूंगा, नहीं, वो स्पेसिफिक होता है। मदरबोर्ड का जो सीरियल नंबर होता है ना प्रोसेसर का, उसके थ्रू लिंक होता है, वो केवल इसी में चलेगा और केवल केवल एक ही डिवाइस में चलेगा, दो तीनों में बिल्कुल भी नहीं चलेगा। सो ये तो एक बड़ी कमी है कि विंडो इलेवन, विंडो इलेवन हालांकि फास्ट चलती है, इसमें विंडो इलेवन भी फास्ट चलती है भाई, और विंडो इलेवन काफ़ी अच्छी चलती है। Daily day to day task होते हैं काफ़ी अच्छे करते हैं, वेब ब्राउजिंग नॉर्मल और फुल डेस्कटॉप एक्सपीरियंस देती है। मैंने वीडियो भी बनाई हुई है, देख सकते हैं चैनल में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
बट फिर बात आती है कि साउंड तो आ ही नहीं रहा, बिना साउंड के काफ़ी दिक्कत आ जाती है। कहीं से साउंड नहीं आएगा three point five M M कहीं से भी नहीं आएगा क्योंकि ड्राइवर इंस्टॉल नहीं हुआ। तो फिर बात आती है कि क्या किया जाए, फिर करो इसमें Linux इंस्टॉल। और Linux का सबसे बेस्ट पावरफुल ऑपरेटिंग सिस्टम है ubuntu. कई लोग इसको कहते हैं ubuntu, U B U N T U. This is the best. अभी मैं इसमें चला के दिखाता हूँ ubuntu. इसमें एक और फीचर है, पी डी फीचर कहते हैं उसको, कि आप इसको जैसे ओपन करेंगे इस लिड को, ये जिसको ऊपर की लिड कहते हैं इसको, तो ये अपने आप ऑन हो जाता है। हालांकि अभी ऑन है और ये स्लीप मोड में है। Let me show you, buddy. और ये देखिए मेरे भाई, ये देखिए, अब इसमें मैंने जब से ubuntu इंस्टॉल किया है ubuntu, तब से ये ऑसम हो गया है, तब से मुझे फुल डेस्कटॉप एक्सपीरियंस दे रहा है। इसमें सभी डेस्कटॉप ऐप्स चलती हैं और ये टच स्क्रीन है, ये भी काफ़ी अच्छी बात है इसकी। अब हम इसमें पासवर्ड फिलअप कर देंगे एंड here we go. और ये है Linux, और Linux काफ़ी अच्छा चलता है इसमें। It's touch, अगर आप चाहें तो टच से भी चला सकते हैं, ऐसे तीन उंगली ऊपर नीचे करके। और Linux मोस्टली विंडो 11 को टक्कर देता है। इसमें भी ऐसे दो वर्क स्पेस आ जाते हैं, माउस से चलाना चाहें तो आप माउस से भी चला सकते हैं। और लगभग सारे काम हो जाते हैं। ऐसे कॉर्नर में लेके जाएंगे ऐसे पॉइंटर को, तो अभी जो चली हुई ऐप्स हैं वो सारी आ जाएंगी। इधर इधर करके आप स्लाइड कर सकते हैं। बट अगर आप windows यूज़र हैं और आप एकदम से Linux में आ रहे हैं तो आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। और इसमें सारी चीज़ें आती हैं, देखिए साउंड भी आया हुआ है यहाँ पे, अगर आप देखेंगे तो वाईफाई भी है, ब्लूटूथ भी है, नाइट मोड, कीबोर्ड, डार्क स्टाइल, ये यहाँ पे साउंड है, टुक टुक, and battery, sound, screenshot, power, power में जाके आप यहाँ से सस्पेंड, रीस्टार्ट, पावर ऑफ वगैरह कर सकते हैं। मतलब सभी फंक्शनैलिटी है, ऐसा नहीं है कि आपकी फंक्शनैलिटी कम हो जाएगी। बल्कि जब इसमें एंड्रॉयड था यानी कि chrome os था तो इसकी फंक्शनैलिटी बिल्कुल लिमिटेड थी, कुछ ही यूज़ होता था। बट अब इसकी फंक्शनैलिटी काफ़ी अच्छी हो चुकी है और ये टच से भी काम करती है। ऐसे मत समझना कि इसमें मैंने Linux का ubuntu इंस्टॉल कर दिया तो इसकी टच बंद हो गई, नहीं, टच चल रही है। देखो touch is quite smooth working. ये देखो अभी मैं इसके अंदर ऐप भी दिखा देता हूँ टच से ही। ये देखो इसके अंदर मोस्टली ऐप मिल जाएंगे आपको। अगर आपको microsoftoffice की ऐप चलानी है तो वो सभी ऐप्स चलती हैं। इसमें लिबर ऑफिस पूरा है, ये देखिए लिबर ऑफिस के हर एक मिलेंगे आपको, लिबर ऑफिस कम्युनिटी। ये ओपन सोर्स ऑफिस है लिबर ऑफिस, जो कैनोनिकल, जिसको Linux जिसने बनाया है, जिसका मोजिला फायरफॉक्स है, कैनोनिकल कंपनी है उसका, उसी का Linux है, तो उसी का लिबर ऑफिस है। तो आपको काफ़ी सारी अच्छी अच्छी ऐप्स मिलती हैं, वीडियो ऑडियो वगैरह के लिए, डे टू डे टास्क के लिए लिबर ऑफिस का सभी कुछ मिल जाएगा। और ये बैटरी भी बता देता है इसमें, विंडो भी नहीं बताती कि बैटरी कितनी बची हुई है, बट हालांकि ये बता देगा कि बैटरी हेल्थ कितनी है। laptop बैटरी में गए और यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं टोटल बैटरी की कैपेसिटी कितनी है। टोटल बने बैटरी अगर फुल होगी तो 46 वाट आवर होगी, एनर्जी डिजाइन है 47, रेट 2.1, अभी वोल्टेज 8.1 चल रही है। और बैटरी की कैपेसिटी अगर आप देखना चाहती हैं, देखिए 97.2% बैटरी हेल्थ कहते हैं हम इसकी है। अभी बैटरी परसेंटेज 98 है, चार्ज नहीं हो रही है, मैंने चार्ज नहीं लगाया हुआ है इसको।
सो, काफ़ी स्मूथ चलती है and photo video audio music web browsing सभी के लिए काफ़ी अच्छी है। ये देखिए, जैसे कि इमेज आपको देखनी है तो इमेज भी काफ़ी अच्छी आती है इसमें देखो। जैसे कि फ़ोटोज़ होता है उसमें, और वीडियो तो इसमें बहुत फास्ट चलती हैं भाई। ऐसे पकड़ के आप zoom zoom in zoom out next ऐसे कर सकते हैं। काफ़ी स्मूथ चलता है ये। Linux को ऐसे मत मानना कि Linux कमज़ोर है या Linux चल नहीं पाएगा, ऐसा कुछ नहीं Linux का। और वीडियो की बात करूँ तो वीडियो भी काफ़ी स्मूथ चलती हैं। जैसे कि ये चला देता हूँ, कॉपीराइट तो नहीं आएगा। साउंड भी आ रहा है इसी में से, देखो। अब इसको मैं फुल स्क्रीन और ये नॉर्मल स्क्रीन करके दिखाऊंगा कितना स्मूथ होगी। Let me show you.
मुंजिया जी ये वाली मुन्नी चलेगी।
ये देखो फुल स्क्रीन, लव, कितना स्मूथ हो रहा है। It's running very very smooth. तो इसकी परफॉर्मेंस है Linux की, वो काफ़ी फास्ट होती है और Linux बहुत फास्ट है windows से। अगर इसी के अंदर मैं windows 11 इंस्टॉल करता और वो चला के दिखाता तो वो स्लो चलती, लैगी होती उसकी परफॉर्मेंस। बट ये इट्स रनिंग सो स्मूथ, मक्खन है भाई, बिल्कुल मक्खन। जैसे कि मैंने यही इसको जूम फुल स्क्रीन करके दिखा रहा हूँ, देखो देखो कितना स्मूथ हो रहा है, बिल्कुल स्मूथ, जैसे एप्पल में होता है ना वैसे ही। एंड साउंड भी आ रहा है।